अभी हाल ही में चौदहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन वर्चुअली रूप से हुआ है और इसकी मेजबानी किसने की है? चाइना ने की है। और इसमें हमारे प्रधानमंत्री मोदी साहब ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए भाग लिया है। और जब से आपने देखा है कि कोरोना महामारी आई हुई है, तब से इस तरह की जो बैठकें हो रही हैं, जो सम्मेलन हो रहे हैं, इसमें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ही भाग लिया जा रहा है। क्योंकि आप देखिए सोशल डिस्टेंसिंग की बात होती है, पालन भी करना होता है। और आप सभी लोग इस बात को भी जानते होंगे कि इस तरह के जो शिखर सम्मेलन होते हैं उनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। फिर चाहे आप लोग स्टेट PCS की बात कर लीजिए, UPSC की बात कर लीजिए, या आप देखिए वन डे एग्जाम होते रहते हैं स्टेट लेवल पर भी और सेंट्रल लेवल पर भी। और आप लोग कम से कम अपने अपने जिस भी एग्जाम की तैयारी करें उसके पाँच से छः साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए, आपकी समझ में भी आएगा कि कहाँ से किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो इस ब्रिक्स शिखर सम्मेलन के बारे में हम लोग एक ओवरव्यू ले लेते हैं और ब्रिक्स आखिर है क्या ये, इस पर भी हम लोग बात कर लेते हैं। आप लोग अपने सामने प्रधानमंत्री मोदी साहब को देख रहे होंगे और देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी है और इसमें आप देखें कि एशिया में ये हमारा प्यारा भारत है। अपने पड़ोसियों को देखें तो आप देखें श्रीलंका हो गया, पाकिस्तान हो गया, अफगानिस्तान और ये चाइना हो गया, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, ये सभी हमारे पड़ोसी हैं। और आप लोग देख रहे होंगे कि ये रूस है, क्या है? रूस है। और आप देखिए यू, ये यूक्रेन है, क्योंकि रूस और यूक्रेन के बीच लंबे समय से युद्ध चल रहा है और इसका प्रभाव, इस युद्ध का प्रभाव पूरी दुनिया पर देखा जा रहा है, भारत पर भी देखा जा रहा है। तो ये भी है आपका, इसे भी याद रखिएगा आप लोग। अगर हम लोग इस शिखर सम्मेलन की बात करें तो कौन से नंबर का है? चौदहवें नंबर का है। कौन से नंबर का? चौदहवें नंबर का है। और इसमें एक बात और आपको याद रखनी है कि इसकी मेजबानी किसने की है? चाइना ने की है। और चौदहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का विषय, थीम क्या रही है? उच्च गुणवत्ता वाली ब्रिक्स साझेदारी को बढ़ावा देना और वैश्विक विकास के लिए एक नए युग की शुरुआत करना इस बार का विषय रहा है, थीम रही है। संयुक्त अरब अमीरात, सऊदी अरब, मिस्र और Kazakhstan, Indonesia, Argentina, Nigeria, Senegal, Thailand सहित देशों के मंत्रियों के साथ मुख्य बैठक के हिस्से के रूप में ब्रिक्स प्लस आभासी सम्मेलन भी आयोजित किया गया था।
और इस शिखर सम्मेलन की हम लोग मुख्य विशेषताओं की बात करें तो इसमें बीजिंग घोषणा ये क्या है, इसमें कहा गया है कि ब्रिक्स रूस और यूक्रेन के बीच वार्ता का समर्थन करता है और यह समूह यूक्रेन को मानवीय सहायता प्रदान करने के लिए संयुक्त राष्ट्र एवं रेड क्रॉस की अंतर्राष्ट्रीय समिति के प्रयासों का भी समर्थन करता है। और आप देखिए रूस के द्वारा जो अमानवीय व्यवहार किया जा रहा है किसके साथ, यूक्रेन के साथ। और आप देखिए यूक्रेन में लाखों लोग प्रभावित हुए हैं, अपना देश छोड़कर जाना पड़ा। और यूएन के बारे में अगर हम लोग बात करें या संयुक्त राष्ट्र की बात हुई है तो आप सभी जानते हैं कि 24 अक्टूबर 1945 में संयुक्त राष्ट्र या यूनाइटेड नेशन की स्थापना हुई थी। और आप देखेंगे इसका हेडक्वार्टर आपको न्यूयॉर्क यूएसए में देखने को मिलेगा। इस तरह के जो संगठन हैं इनसे भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और हर साल पूछे जाते हैं, तो इन संगठ-, सभी संगठनों के बारे में भी आप लोग याद रखा करिएगा। देशों ने तालिबान द्वारा नियंत्रित अफगानिस्तान की स्थिति के बारे में भी चिंता व्यक्त की है। और आप सभी जानते हैं कि देखिए हमारा पड़ोसी है अफगानिस्तान, तो इसका प्रभाव भी आप देखिए यहाँ कुछ होता है तो हमारे ऊपर जरूर पड़ेगा, भारत पर जरूर पड़ेगा, तो इन सब पर भी ध्यान दिया जाता है। मुद्दों पर चर्चा क्या हुई है? यूक्रेन में मानवीय स्थिति पर, यूक्रेन और उसके आसपास मानवीय स्थिति पर चिंता और मानवता, तटस्थता एवं निष्पक्षता के बुनियादी सिद्धांतों के अनुसार मानवीय सहायता प्रदान करने के लिए संयुक्त राष्ट्र महासचिव, संयुक्त राष्ट्र एजेंसियों व रेड क्रॉस की अंतर्राष्ट्रीय समिति के प्रयासों के प्रति अपना समर्थन व्यक्त किया है। आपने देखा है कि हम लोगों ने खुलकर रूस की तरफ ना ही यूक्रेन की तरफ किसी का पक्ष नहीं लिया है, हम लोग एक तटस्थ नीति अपनाए हुए हैं। आतंकवाद की बात करें तो आतंकवाद और आतंकी सहयोग पर चर्चा करते हुए ब्रिक्स देशों ने कहा है कि प्रतिबंध लगाने का अधिकार केवल संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के पास है। और अफगानिस्तान के संबंध में ब्रिक्स देशों ने अफगानिस्तान की के अधिकारियों से बातचीत के माध्यम से राष्ट्रीय सुलह प्रक्रिया शुरू करने के साथ साथ एक व्याप-, व्यापार व्यापक आधार वाली समावेशी और प्रतिनिधि राजनीति संरचना स्थापित करने का आग्रह भी किया है। और साथ ही कहा गया है कि अफगान क्षेत्र का अफगान क्षेत्र का उपयोग आतंकवादियों को शरण देने या किसी अन्य देश पर हमला करने के लिए नहीं किया जाना चाहिए। और आपको एक और बात बता देता हूं, आपको मालूम होगा कि जो अफगानिस्तान में तालिबानों का कब्जा हो चुका है ना, और हमारे याद रखिए लद्दाख वाले हिस्से की हमारी सीमा किससे लगती है? अफगानिस्तान से लगती है यहाँ, ठीक है, छोटी सी सीमा लगती है। तो और कई देश आप देखिए तालिबानों को ही आतंकी संगठन मानते हैं, आप सभी जानते भी होंगे। भ्रष्टाचारियों को सुरक्षित आश्रय से वंचित करने की पहल भी की गई। भ्रष्टाचारियों को सुरक्षित आश्रय से वंचित करने पर ब्रिक्स पहल का उद्देश्य शिक्षा और प्रशिक्षण कार्यक्रम के माध्यम से भ्रष्टाचार विरोधी क्षमता निर्माण को और मजबूत करना तथा बहुपक्षीय ढांचे के अंतर्गत भ्रष्टाचार विरोधी आदान प्रदान एवं सहयोग को बढ़ावा देने की बात की गई है। ई कॉमर्स में उपभोक्ता संरक्षण हेतु ढांचा, घोषणा की कि ई कॉमर्स वर्किंग ग्रुप को उन्नयन करके डिजिटल इकोनॉमी वर्किंग ग्रुप की स्थापना का स्वागत किया गया है। और ब्रिक्स राष्ट्र ई कॉमर्स में उपभोक्ता संरक्षण के लिए ब्रिक्स फ्रेमवर्क के कार्यान्वयन को आगे बढ़ाकर ई कॉमर्स में उपभोक्ता संरक्षण को बढ़ावा देने हेतु सहमत हुए हैं और अंतर्राष्ट्रीय मादक पदार्थों की तस्करी से निपटने पर अधिक ध्यान देने की बात की गई है। शिखर सम्मेलन में विश्व मादक दवाओं की गंभीर स्थिति पर भी चिंता जताई गई है और ब्रिक्स घोषणा अंतर्राष्ट्रीय मादक पदार्थ की तस्करी का मुकाबला करने और वैश्विक ड्रग्स ड्रग गवर्नेंस को बढ़ा देने, बढ़ावा देने में BRICS anti drugs working group की सक्रिय भूमिका की सराहना करती है और दवा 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 नियंत्रण सहयोग को और मजबूत करेगी। ब्रिक्स के बारे में जान लीजिए। ब्रिक्स दुनिया की प्रमुख उभरती अर्थव्यवस्थाओं, जैसे इसमें आपका ब्राजील भी शामिल है, रूस भी शामिल है, भारत भी शामिल है, चाइना भी शामिल है और आपका दक्षिण अफ्रीका भी शामिल है। पांच देश इसमें शामिल है, ब्राजील, रूस, भारत, चाइना और दक्षिण अफ्रीका। और 2001 में ब्रिटिश अर्थशास्त्री जिम ओनील ने ब्राजील, रूस, भारत और चीन को की चार उभरती अर्थव्यवस्थाओं का वर्णन करने के लिए ब्रिक्स शब्द बना था। और 2006 में ब्रिक्स विदेश मंत्रियों की पहली बैठक के दौरान समूह को औपचारिक रूप दिया गया था। दिसंबर 2010 में दक्षिण अफ्रीका को ब्रिक में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया था, जिसके बाद आप देखेंगे समूह ने ब्रिक्स का संक्षिप्त नाम अपनाया। बी में आप देखेंगे ब्राजील हो गया, आर में आप देखेंगे रूस हो गया, आई से आपका भारत इंडिया हो गया, सी से आपका चाइना हो गया और एस से आपका सऊदी क्या होगा, साउथ अफ्रीका हो गया, दक्षिण अफ्रीका हो गया। ब्रिक्स के अगर हिस्सा की बात करें तो ब्रिक्स ब्रिक्स विश्व के पांच सबसे बड़े विकासशील देशों की एक साथ लाता है और जो वैश्विक आबादी का 41 परसेंट, वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद के 24 परसेंट और वैश्विक व्यापार के 16 परसेंट का प्रतिनिधित्व करता है। और अध्यक्ष की बात करें तो ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता प्रतिवर्ष बी आर आई सी एस क्रमानुसार सदस्य देश के सर्वोच्च नेता द्वारा की जाती है। इस बार आप देखिए चाइना के द्वारा की गई है, आगे आप देखेंगे दक्षिण अफ्रीका के द्वारा की जाएगी। और भारत 2021 के लिए अध्यक्ष था, ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। ब्रिक्स की पहल की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि न्यू डेवलपमेंट बैंक 2014 में ब्राजील के फोर्टालेजा में छठे ब्रिक्स शिखर सम्मेलन के दौरान ब्रिक्स नेताओं ने न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना के लिए समझौता पर हस्ताक्षर किए थे और इसमें अब तक 70 बुनियादी ढांचे और सतत विकास परियोजनाओं को मंजूरी दे है, मंजूरी दी है। आकस्मिक रिजर्व व्यवस्था, वैश्विक वित्तीय संकट की संभावनाओं के मद्देनजर ब्रिक्स राष्ट्रों ने 2014 में छठे ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में फोर्टालेजा घोषणा के दौरान ब्रिक्स आकस्मिक रिजर्व व्यवस्था बनाने पर भी सहमति जताई थी। सीआरए का उद्देश्य भुगतान संतुलन संगठित संकट की स्थिति को कम करने और वित्तीय स्थिरता को मजबूत करने में मदद के लिए मुद्रा विनिमय के माध्यम से सदस्यों को अल्पकालिक मौद्रिक सहायता प्रदान करना है, यानी कि ऋण एक तरह से प्रदान करना है। ब्रिक्स भुगतान प्रणाली की बात करें तो स्विफ्ट भुगतान प्रणाली के विकल्प के रूप में ब्रिक्स भुगतान प्रणाली है आपकी। यूक्रेन युद्ध के बाद रूस को स्विफ्ट से बाहर कर दिया गया है, इसलिए यह एक तत्कालिक व्यवस्था है। सीमा शुल्क समझौते, ब्रिक्स देशों के बीच व्यापार परिवहन के समन्वय और सुगमता के लिए सीमा शुल्क समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। सुदूर संवेदन उपग्रह का प्रक्षेपण, आप देखेंगे उपग्रहों का एक रिमोट सेंसिंग तारामंडल लॉन्च किया गया जिसमें छह उपग्रह शामिल हैं, जिनमें आप देखें दो भारत, दो चीन से, एक रूस से, एक ब्राजील, चीन सहयोग द्वारा विकसित किए गए हैं। और ब्रिक्स देशों के लिए जी ट्वेंटी, विश्व व्यापार संगठन, विश्व बैंक, आईएमएफ के ढांचे के भीतर समन्वय को मजबूत करना अनिवार्य है। इनके बारे में भी जान लीजिए आप लोग, क्योंकि इनसे भी क्वेश्चंस आपका पूछ लेता है। सबसे पहले जी ट्वेंटी की बात कर लेते हैं। इसमें आप देखिए कि जी ट्वेंटी में आपकी कितने 20 देश देखने को मिलेंगे। 1999 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका उद्देश्य यही है कि वैश्विक अर्थव्यवस्था में प्रणालीबद्ध महत्वपूर्ण औद्योगिक विकासशील अर्थव्यवस्थाओं को एक साथ लाने में महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा हो सके। इसमें कौन कौन से कौन कौन से देश शामिल हैं? Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, EU, France, Germany, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण कोरिया, तुर्की, ब्रिटेन और संयुक्त राज्य अमेरिका आपका शामिल है। वहीं हम लोग डब्ल्यू व्यापार सम किसके बारे में, डब्ल्यू टी ओ, जिसे आप लोग वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के नाम से जानते हैं या हिंदी में विश्व व्यापार संगठन के नाम से जानते हैं। इसकी स्थापना आप देखेंगे कि 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी। जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका आपको मुख्यालय देखने को मिलेगा और इसमें एक सौ चौंसठ देश आपको देखने को मिलेंगे मेंबर इसके, ठीक है। वहीं अगर हम लोग वर्ल्ड Bank की बात करें, किसकी, वर्ल्ड Bank की, तो आप देखेंगे कि विश्व Bank की स्थापना कब हुई थी? जुलाई 1944 में इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर आपको वॉशिंगटन डीसी यूएसए में आपको देखने को मिलेगा। वहीं अगर हम लोग आईएमएफ की बात करें, आईएमएफ की, तो आप देखेंगे कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के नाम से आप लोग इसे जानते हैं। और इसकी स्थापना की अगर हम लोग बात करें तो कब हुई थी? 27 दिसंबर 1945 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको वॉशिंगटन डीसी यूएसए में देखने को मिलेगा। इसमें अगर सदस्य देशों की बात करें तो 190 आपको सदस्य देश देखने को मिलेंगे। ब्रिक्स को व्यापार, आर्थिक नीतियों और बहुपक्षीय सहयोग पर समन्वय को मजबूत करना चाहिए और ब्रिक्स देशों को सांस्कृतिक और लोगों के मध्य आदान प्रदान और सहयोग के लिए इंटरनेट सहित तंत्र का पूरा उपयोग करना चाहिए। तो ये कहानी है ब्रिक्स की, किसकी? ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की, चौदहवां जो हुआ है, और किसकी मेजबानी में हुआ है? चाइना की मेजबानी में हुआ है, ठीक है।
वर्चुअली माध्यम से, यानी कि वीडियो के जरिए। आजकल आप लोग भी कहीं देख रहे होंगे वीडियो कॉलिंग करते हैं ना, कोई बैठक लेते हैं, कुछ भी करते हैं, तो उसी तरह की बात हो रही है। चलिए, तो आप लोग पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए। और ये आप देखिए छोटी छोटी टॉपिक हैं, लेकिन आप देखिए हर साल क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं यहाँ से, तो इनके बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोग अपने पास जरूर रखा करिएगा।